रेकॉर्ड करें अपना वीडियो नोजोट उपर और दिखाएं अपना हुनर मुझे कविटा लिखते हुए बहुत कम दिन हुए हैं एड़ बड़ सब्सक्राइब और मैं यही सोचता जा कि यह कविटा बहुत लिख रहा है क्योंकि अगर मैं इत्रा होता तो बग मेले से लिख चोगा हुए तो उसी बारे में मुचाइस में में पुटिया है वो मख लिष्ट कंदराओं से वो मुझे पावबाद पुलाता है अगर अंसुना उसे गरूतों परी मीन्द से मुझे जगाता है सुप्त संवेद्राओं के कस्वे में मुझे को उड़ा ले जाता है अंजानी अनुभूतियों से मेरा परिचय करवाता है हालातों की कड़ी धूप में चाता वन सर पर चाता है तुखों के दर्दीले दलदल में कभी खसने से बचाता है सच के पथरीले पर्वतों का द्रिश्य विहंगम दिखलाता है चतिल पहेलिया जीवन की छट से हल कर जाता है तम तिरोवित तीक्षण तक्यर रवीबन प्रकट कर जाता है अभियोक्ति का नवल विश्व शण भर में रच जाता है पल-पल प्रवाहित जीवन में अमृत के गण परसाता है मुझ में रस्ता कभी है वो पस कभी अचान करता प्रवाँ प्रवाँ